नमस्कार, आप देख रहे हैं सेहतमंद नुस्खे। मैं हूं आपके साथ सुमन आर नेगी। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं करेले की। बहुत से लोग इसे बहुत शौक से खाते हैं और कुछ लोग इसे मुंह बनाकर खाते हैं, लेकिन कोई भी इसके फायदे नहीं जानता। ऐसे में हमने सोचा क्यों ना आज आपको बताया जाए करेले खाने के फायदे, ताकि वो लोग जो इसे बहुत शौक से खाते हैं वो जान जाए कि वो कितनी फायदेमंद चीज़ खा रहे हैं, और वो लोग जो इससे दूर भागते हैं वो इसके फायदे जानने के बाद इसे खाना शुरू कर दें। लेकिन इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे अभी ही सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिले सिर्फ और सिर्फ एक क्लिक पर। करेले को स्वास्थ्यवर्धक सब्जियों में गिना जाता है। इसके बहुत ही फायदे हैं। स्वाद में भले ही कड़वा है, लेकिन इसके फायदे सेहत के लिए बहुत ही मीठे हैं। आपको जानकर हैरानी होगी कि करेला कई बीमारियों के प्रभाव व उनके लक्षणों को कम करने की क्षमता रखता है। करेला एक हरी सब्जी है और ये स्क्वैश परिवार का सदस्य है। अंग्रेजी में इसे Bitter Melon और bitter gourd के नाम से भी जाना जाता है। जानिए कड़वे करेले के मीठे फायदे। करेले में एंटी डायबिटिक गुण होते हैं। ऐसे में डायबिटीज से बचाव के लिए करेला या करेले के जूस का सेवन किया जा सकता है। अगर आप वजन घटाना चाहते हैं तो करेले को अपने डाइट में शामिल कर सकते हैं। करेला लीवर के लिए एक अच्छा डिटॉक्सिफाई एजेंट का काम कर सकता है, जो शरीर को प्राकृतिक रूप से साफ करने में मदद करता है। कोलेस्ट्रॉल के कारण दिल संबंधी रोग हो सकते हैं या फिर दिल का दौरा पड़ने का जोखिम रहता है। ऐसे में उन खाद्य पदार्थों का सेवन करना जरूरी हो जाता है जो कोलेस्ट्रॉल के स्तर को संतुलित या कम करने में मदद कर सकते हैं। यहाँ करेला लाभकारी साबित हो सकता है। करेला कब्ज और बवासीर जैसी परेशानी में भी लाभकारी हो सकता है। दरअसल करेले में भोजन पचाने के गुण पाए जाते हैं जो मल त्याग को आसान बनाने में मदद करता है। करेला आंखों के लिए भी लाभकारी हो सकता है। शोध में कहा गया है कि इसमें मौजूद बीटा कैरोटीन आंखों की बीमारियों के जोखिम से बचाव कर सकता है। इतना ही नहीं, ये आंखों की रोशनी बढ़ाने में भी मदद करता है। करेले में एंटी इंफ्लामेटरी गुण भी होते हैं। ऐसे में इसका सेवन सूजन के जोखिम से बचाव करने में मददगार साबित हो सकता है। सिर्फ सेहत के लिए ही नहीं बल्कि त्वचा के लिए भी करेला लाभकारी है। करेले का अर्क युक्त स्किन क्रीम घावों के लिए असरदार साबित हो सकता है। इसमें अच्छी मात्रा में विटामिन सी भी पाया जाता है। करेले के फायदे बहुत हैं, लेकिन अगर आपने इसे बहुत ज्यादा खा लिया तो इसके नुकसान भी हो सकते हैं। चलिए फायदे के बाद आप जानिए करेले से होने वाले नुकसान। गर्भावस्था में करेले का सेवन ना करें। करेले में कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो गर्भपात का कारण बन सकते हैं। ऐसे में डॉक्टर से संपर्क के बाद ही करेले को अपनी डाइट में शामिल करें। सिर्फ गर्भावस्था ही नहीं बल्कि स्तनपान कराने वाली महिलाओं को भी करेले के सेवन से बचना चाहिए। दरअसल करेले में कुछ विषाक्त तत्व भी मौजूद होते हैं जो स्तनपान कराने वाली माँ से उनके शिशु में जा सकते हैं। जिन लोगों को डायबिटीज़ है, वो डायबिटीज़ की दवा का सेवन कर रही हैं, वे भी करेले का सेवन करने से पहले डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें। दरअसल करेला डायबिटीज़ के मरीजों के लिए बहुत अच्छा होता है। ये ब्लड में शुगर की मात्रा को कंट्रोल करता है, लेकिन अगर आपने इसे बहुत ज़्यादा खा लिया तो ब्लड में शुगर की मात्रा बहुत ज़्यादा कम हो जाएगी। ऐसे में ये आपके लिए नुकसानदायक भी हो सकता है। कुछ व्यक्तियों को करेले का सेवन करने से दस्त, पेट में ऐंठन और सिर दर्द भी होता है। उम्मीद करते हैं इसके फायदे जानने के बाद आप इसकी कड़वाहट को दूर रख इसे अपनी डाइट में शामिल ज़रूर करेंगे। साथ ही इस बात का भी ध्यान रखें कि आपको करेला कितनी मात्रा में खाना है और किस दौरान आपको करेले को बिल्कुल ही अवॉइड करना है। अगर आपको कोई और कंफ्यूजन है तो डॉक्टर से संपर्क ज़रूर करें और उसके बाद ही करेले को अपनी डाइट में शामिल करें। आपको आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट कर ज़रूर बताएं। अगर आप हमसे कुछ और भी जानना चाहते हैं तो हमें कमेंट कर बता सकते हैं। आज के इस वीडियो में इतना ही। खुश रहें, तंदुरुस्त रहें। नमस्कार।
ऐसे ही हकीम साहब के तजर्बे का फ़ायदा उठाने के लिए हमारे चैनल Hakim Suleman Khan को सब्सक्राइब करें और बेल बटन को दबाना ना भूलें, ताकि हकीम साहब के घरेलू नुस्खों से ज़्यादा से ज़्यादा आप फ़ायदा उठा सकें।